बिहार राजी का पूर्णिया जिला आज समाज के सामने एक मिसाल कायम कर रहा है यह जिला आज एक अनूठे और दिल्चस्प कारण से लोगों के लिए उत्सुक्ता का विशय बना हुआ है यहां जो बच्चे भोजन में पोशन के अभाव की मार्च हिल रहे थे वही बच्चे आज कुपोशन से टट कर मुकाबला करते नजर आ रहे हैं आज यहां के स्कूलों में हरियाली है और बच्चों का मनोबल मानो आसमान छूरा है और यह सब संभव हुआ है मध्यान भोजन योजना बिहार सरकार और सामाजिक कारियों की अग्रणी संस्था यूनिसेफ द्वारा शुरू की गई एक महत्वा गांशी परियोजना अंकुरण से इस परियोजना के अंतरगत विद्यालेयों में चात्रों द्वारा पोशन वाटि का विक्सित की जा रही है बिहार में छोटे बच्चों के साथ साथ किशोर किशोरियों में इनीमिया एक कंभीर स्वास समस्या बनी हुई है इस समस्या को दूर करने के साथ साथ विकास बाधित बच्चों की संख्या में कमी लाने के उद्धेश्य से पुर्णिया जीले के चुले हुए सौ विध्यालेयों में जनवरी 2016 से प्रायोगिक तौर पर अंकुरन परियोजना का संचालन किया जा रहा है राष्टिये परिवार स्वास्तर वेक्षन तीन और चार के आंकुरों के अनुसार बिहार में बच्चों के पोशन स्थर में काफी सुधार दिखाई देता है पिछले दस वर्षों के दोरान जहां बच्चों में विकास अवरुत्ता का प्रतिशत 56 से घटकर 45 रह गया है वहीं अपेक्षाकृत कम वजन वाले बच्चों का भी प्रतिशत 56 से घटकर 44 हो गया है और इन सब कश्रे, सरकार एवं उसकी सहयोगी संस्थाओं के मिले जुले परयासों को जाता है इस श्रिंखला में पोशन वाटिका एक बड़ा और प्रभावशाली कदम है जो बच्चों के सूक्षन पोशन के लिए चलाई जारे ही योजनाओं जैसे आईरन फॉलिक के विकल्प के रूप में विक्सित की जा रही है बिहार सरकार के दो प्रमक विभाग क्रिशी एवं शिक्षा ने युनिसेफ और राजियंद्र क्रिशी विश्वविद्याले पूसा के साथ मिलकर पोशन वाटिका के रूप में यह अनूठी पहल की है इससे न सिर्फ बच्चों और किशोर किशोरियों में स्वात सम्मधी समस्याओं को दूर करने में मदद मिल रही है बलकि उनको सुक्ष्म पोशक तत्मों से भरपूर स्थानिय सबजियों एवं फलों के आदतन प्रयोग के बारे में भी जागरू किया जा रहा है इस उम्मीद के साथ कि ये अच्छी आदतें जीवन भर उनके साथ रहेंगी और उनके द्वारा अपनी आने वाली प्रिढियों को भी सिखाई जाएंगी पुरिया जीला में पुर्णीया जीला में पाइलट बीढियालें सुूरू किया गया कैंँ कि वह बच्चों में ज्यादा कुपॉस्थवाट थी साधार पर हम लोग पुषंवत्यका को शुरूगा सौ विढियालों में किये और उसका अच्छा रिजल्ट भी रहा, पोशन वाठीका की सफलता को देखते हुए, हम लोग पूरे बिहार के विध्यालों में इस सविजना को सुरू कर रहे हैं, और इसका फाइदा सभी विध्यालों के बच्चों तक पहुंचे, यह हम लोग की प्राश्मिक्ता है, मध्य सालेओं में पोशन वाठीका लगाने का उदेश्य, मध्यान भोजन योजना के तहट, स्कूल की जरूरतों के हिसाब से परयात मातरा में सबजियों एवं फ़लों का उत्पादन करने से अधिक, एक मॉडल के रूप में इस्तमाल कर, बच्चों और उनके परिजनों को पर अपने आसपास की प्राकृतिक चीजों का इस्तमाल कर पाया जा सकता है। तो क्या है हम इन एडलोसेंट ग्रूप के साथ कर सकते हैं क्योंकि एडलोसेंट न्यूट्रिशन पूरे लाइफ साइकल में अगर आप देखेंगे के महतपूर्ण कड़ी है जो किसोर और किसोरा वस्ता और इस समय में अगर आपको बेटर न्यूट्रिशन का नॉलेज हो न्यूट्रिश्टिब आपको इनपूर्ट मिले तो इसका असर जो है ना कि सिर्फ एडलोसेंट पीरियड में जब आगे चलके आप एडल्ट हूड में आते हैं और जादे तर जब बालिकाएं गर्भवती महिलाओं में तबदिल हो जाती हैं तो उस समय इनके उपर जो एक स्थान दिया आज बड़ी संख्या में ऐसी पोशन वाटिकाएं पूर्णिया के लोगों के घरों में देखने को मिलती हैं जो ना सिर्फ स्वैम उनका इस्तमाल कर रहे हैं बल्कि औरों को भी इसके इस्तमाल के लिए प्रिरित कर रहे हैं इसकूल में हमारे पोशन वाटिका लगे इसमें हम देखे और अब घर में आकर बोले सभी कोई जब मान गए तब घर यहां पर लगाया गए क्रिशी विज्यान केंद्र ग्रामीनों के इस प्रयास में पूरी शक्ति से उनकी मदद कर रही है क्रिशी विज्यान केंद्र पूर्णिया जलालगर यूनिसेफ के अंकुरन पर्यूजना के दासा जूर कर पूर्णिया जिले के स्व इस्कोलों में कीचन गारडे की साहयोग दे रहा है और इस तकनीकी साहयोग में जो किचन गार्डेन में जो सबजियां लगाई जाती हैं, तो उनको कैसे लगाना है, कैसे और्गेनिक खेती करनी है, इन सारी जानकारियों को, जो वहाँ की नोडल अफिसर है, जो किचन गार्डेन के, उनको प्रशिक्षित किया जाता है. मुख्य उद्देश था कि, जो मध्यान भोजन योजना के द्वारा भोजन दिये जा रहे हैं, उसमें कैसे सुक्षिक होशकता तो को उपलब्द कराया जाएं, और सुक्षिक पोशकता तो जैसे कि आरन है, कल्सियम है, विटामिन एक के लिए बीटा कारोटीन है, किस में ज़्यादा है, किस में कम है, किस धंग से खिलाया जाएं, इन बातों पर हम लोगा ने उन्नों को सारी इनफॉर्मेशन उन्नों को सूचना उपलब्द करवा दि निश्चित कर रही है, इसी प्रकार राजेंदर कृषिविश्विदाले और कृषिविज्ञान केंदर नोडल सिक्षकों और ग्रामिनों को वाटिका स्थल के चुनाव, उसकी तैयारी, रोपनी के तरीके, पीजों और पौधों का चुनाव, उनकी देखभाल इत्यादी क तकनीकी ज्यान दे रहे हैं। बढ़ चड़कर हिस्सा ले रहे हैं। ये समूह छात्र सहबागिता का जबर्दस उधारन देते हुए आपस में मिल जुलकर अनेक योजनाव पर काम कर रहे हैं। जैसे पोशन के अनुसार कौन-कौन सी सबजियां लगाई जाएंगी, कौन सा समूह वाटिका की देखभाल करेगा, किस समूह का कार्य ग्रामिनों को वाटिका भ्रमन के लिए बुला कर उन्हें इसे अपने घरों में लगाने के लिए प्रिरित करेगा। इसके अलावा इन समूह द्वारा व्यक्तिकत साफ सफाई, शौचाले का परियोग, साबुन से हाथों की सफाई, इत्यादी, स्वास्थ और कोशन से जुड़ी आदतों को बढ़ावा देने के लिए भी प्रयास किये जा रहे हैं। इस परियोजना की सफलता में नोडल शिक्षकों की भूमिका एहम रही है। इस साथ हर कदम पर उनका उत्सावर्धन भी कर रहे हैं। जाहे वो प्रभाज सभा का योजन हो या अभिभावकों से समवाद। इसके उपर काफी जो नोडल टीचर्स होते हैं। अभिभावकों की भागीदारी सुनिश्चित करते हुए अनेक गतिविधियों और खेलों के माध्यम से पोशन एवं उससे जुड़ी आदतें। जैसे शोचाले का परियोग, हाथ की सफाई, व्यक्तिगत साफ सफाई इत्यादी के बारे में न केवल उनको जागरूख कर रहे हैं बलकि उन्हें इससे जोड़ भी रहे हैं। पोशन और स्वास्त हमारा आज का विश्य है। पोशन क्या है? किसी को पता है पोशन क्या है? हम लोग जो रोज खान-पान के द्वारा अपने सरीर में ग्रहन करते हमारा पोशन है। समय पर खाना खाना चाहिए, संतुलित भोजन करना चाहिए, इसे हमारा स्वास्त अच्छा रहेगा. हमें रूच कैसा भोजन करना चाहिए? संतुलित अहार में भी कैसा करना चाहिए? सिरंगा भोजन हमें करना चाहिए. सबसे पहले केसरिया रंग, उसके बाद सफेद, उसके बाद खारा. वैसे ही हमारा भोजन भी होना चाहिए. भोजन में सबसे पहले कौन सा लेना चाहिए ह में उजला जितने भी प्रकार के अनाज होते हैं उसे हम लोग सफेद मान सकते हैं दूद हो गया अंडा हो गया यह सब क्या हुआ सफेद हुआ साफ सफाई हम लोग कैसे बढ़ते उसके लिए हमें क्या क्या करना चाहिए कोई बताएगा खाना खाने से पहले हाथ दोना चाहिए सोच जाने से बाद हाथ होना चाहिए एक मीटिंग रखी गई है पोस्टन वाठीका के सम्मन्द में बियारसी में उस मीटिंग में गए तो वहां खुल कर बात सामने आई कि बीज बैबीज या बीज बैटीस एरिया में पोस्टन वाठीका लगाना है अतरत्रा की सब्जियां लगाना है उसमें एक प्रशन हम की अपनी तरफ से इतनी छोटी सी जगह में कितनी सब्जियां हो गिया और हमारे हैं बच्चों की संकियां बहुत ज्यादा है पांसो से जबभव है तो वहां पर याया की एक मोडल है यह मोडल के रूप में प्रस्तुत करना है यह तरह का लेशन होगा और उसमें जो सब्जियां लगेगी वो सब्जियों में क्या-क्या पोसंग तत्तों पाय जाते हैं बच्चों को पेटिकली बताया जाएगा तिस वैतिस एर इस अदर्ष पोशंग वाटिका के निर्मान एवं संचालन में विड्याले शिक्षा समिति के साथ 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 इस्थानिय लोग भी पूरे उत्साह से हिस्सा ले रहे हैं। स्थानिय ग्रामीन बच्चों को वाटिका के लिए उचित स्थान चुनने, उसे खेती के लिए तयार करने के साथ साथ, उसकी सिचाई और देखरे करने से फसल की कटाई, उसकी कुणवत्ता की जांच, नापतौल, भंडारण और उसको मध्यान भोजन रसोई तक पहुंचने में मदद भी कर रहे हैं। पोशन वाटिका पंजी भी तयार किया गया है, जिसमें आपके जो ग्रीन लिफी वेजटेबुल का वहाँ पर प्रडक्सन हो रहा है, डेली वेस इसमें कितना इसका आउटपूट हो रहा है, और कितना आपका जो मिड़े मील का जो प्रोग्राम है, उसमें कितना जो प्रोग्त होती है, इस वाटिका की सबसे बड़ी विशेष्टा है, यहां पर पूरी तरह से जैवी खेती होती है, जिसमें जैवी खाद एवं उर्वरक जैसे फॉम्याद मैनियोर या नीमकेक का इस्तमाल होता है, यहां तक कि कीतना शक भी जैवी खोते हैं, यहां इस पाई जाने वाले फसल, मौसम के नुसार पाई जाने वाले और गुणवत्ता आधारित होते हैं। यहां लगाने के लिए विद्धार्थी ऐसी सबजियों और फनों का चुनाव करते हैं, जिन में सुक्ष्म पोशक तत्व, खासकर आयन, विटामिन A, विटामिन C, भरपूर मात्रा में पाई जाते हैं। वाटिका के मेड़ का इस्तमाल मौसमी फनों जैसे पपीता, केला, अमरूद, नीबु आधी लगाने के लिए भी किया जाता है। और विटाने के लिए भी किया जाते हैं।